जॉजी की पहली सेंचुरी से साउथ अफ्रीका ने किया हिसाब चुकता एजेंसियां ग्वेबेहा बाएं हाथ के औपनर टॉनी डे जॉर्जी की वनडे इंटरनेशनल में लगाई गई पहली सेंचुरी 119 रन की बदौलत साउथ अफ्रीका ने भारत को तीन एकदिवसीय मैचों की सीरीज के दूसरे मैच में आठ विकेट से आसानी से शिकस्त देकर सीरीज में एक माइनस एक से बराबरी कर ली। टॉनी का ये केवल चौथा वनडे इंटरनेशनल मैच था जिसमें उन्होंने शानदार शतकीय पारी खेली। उनके अलावा ओपनर रीजा हेड्रिक्स ने भी फिफ्टी, इक्यासी बॉल में बावन रन, सात फोर जड़ी साउथ, जिससे अफ्रीका भारत द्वारा रखे गए 212 रन के छोटे टारगेट को आसानी से भारत सा अफ्रीका दूसरा शून्य डी ग्वेबेहा हासिल कर लिया। टॉनी ने अपनी पारी में नौ चौके और छह छक्के लगाए। इसके पहले बाएं हाथ के प्रतिभाशाली ओपनर बी साई सुदर्शन और कप्तान के एल राहुल ने अर्धशतक बनाए, लेकिन साउथ अफ्रीकी गेंदबाजों ने बाकी बैट्स पर पूरी तरह शिकंजा कसते हुए भारतीय पारी को महज 211 के छोटे स्कोर पर समेटने में कामयाबी पाई। सुदर्शन ने तिरासी गेंदों पर बासठ रन की सधी हुई पारी खेली, जिसमें उन्होंने सात फोर और एक सिक्स लगाया। दूसरी ओर कप्तान राहुल ने भी चौंसठ बॉल में छप्पन रन बनाए, जिसमें उनके सात चौके शामिल थे। दोनों बल्लेबाजों के बीच तीसरे विकेट के लिए अड़सठ रनों की साझेदारी हुई, लेकिन इन्हें छोड़कर अन्य कोई भी भारतीय बल्लेबाज टिककर नहीं खेल पाया और नियमित अंतराल पर विकेट गिरते रहे। टानीड 119 रन 122 बाल 9 4 6 6 6 छठे ऐसे भारतीय मिडल और बल्लेबाज बन गए हैं के राहुल, जिन्होंने एक कैलेंडर साल में ओडी में अपने वन ओ शून्य शून्य रन पूरे किए हैं। बाईसवें भारतीय प्लेयर बने रिक्यू सिंह। साल 2021 से अब तक देश के लिए वनडे इंटरनेशनल में डेब्यू करने वाले दो दूसरे ऐसे भारतीय बल्लेबाज है साई सुदर्शन, जिन्होंने ओडी में अपनी पहली दो पारियों में 50 प्लस का स्कोर किया है। उनसे पहले नवजोत सिंह सिद्धू ऐसा कर चुके हैं। भारत ऋतुराज गायकवाड़ एलबीडब्ल्यू बो बर्गर चार, साई सुदर्शन कौर क्लासेन बो विलियम्स बासठ, तिलक वर्मा कौर हेड्रिक्स बो बर्गर दस, के राहुल कौर मिलर बो बर्गर छप्पन, संजू सैमसन बो हैरिक्स बारह, रिक्यू सिंह स्टम्प क्लासेन बो महाराज सत्रह, अक्षर पटेल कौर वेरीन बो माकराम सात, कुलदीप यादव कौन हेनरिक्स बो महाराज एक, अर्शदीप सिंह कौर मिलर बो हेड्रिक्स अठारह, Avesh Khan run out nine, Mukesh Kumar not out extras ग्यारह टोटल छियालीस दशमलव दो ओवर में इक्कीस बटा दस विकेट, वन टू फोर, दो माइनस छियालीस, तीन माइनस चौदह, चार माइनस एक सौ छत्तीस, five to one hundred sixty seven, six to one hundred sixty nine, seven to one hundred seventy two, eight to one hundred eighty six, nine to two hundred four, दस माइनस दो सौ ग्यारह बॉलिंग बर्गर एक शून्य शून्य तीन शून्य तीन, विलियम्स नौ एक चार नौ एक, हेड्रिक्स नौ दशमलव दो एक तीन चार दो, साउथ अफ्रीका रीजा हेंड्रिक्स को मुकेश बो अशदीप बावन, टॉनी डे जॉर्जी not out उन्नीस, रासी वन डर डुसेन को सैमसन बो रिक्यू से छत्तीस, एडेन मार्करम not out दो एक्स्ट्राज छह टोटल बयालीस दशमलव तीन ओवर में दो सौ पंद्रह बटा दो विकेट।